अब जा रहे हैं शिलॉंग की तरफ और शिलॉंग से जस्ट पहले पढ़ती है उम्यम लेक तो हम सबसे पहले जाएंगे और देखेंगे उम्यम लेक तो जी काजी रंगा नैशनल पार्क में राइनोज देखने के बाद किसे मेरे बच्चे बुलते डाइनसौर वो देखने के हम निकल गए हैं शिलॉंग की तरफ तो पहले हमारा प्लान था कि यहां से निकलेंगे हम और गोहाटी में स्टे करेंगे आज और फिर कल सुबह निकलेंगे शिलॉंग के लिए थोड़ा जल्दी मॉर्णि में फ्री हो गए तो हमने सुचा गोहाटी में क्यों निकना सीधे करवज चले जाते हैं तो अप्लान यहां कि हम सीधे शिलॉंग की तरफ जा रहे हैं और शिलॉंग से जस्त पहले जब हम पाऊचने वाले होते से आज से पहले औमम में लेक पड़ती हैं जिसे बड़ा पानी भी कहते हैं आपे तो ऊमियाम लेक पर लोकेंगे अंनी बच् हम लोगों ने अंडवान में लिखाता है कि आहां पे सुपारी पेड बहुत थे और यहां पे भी बहुत सुपारी पीछे लेजो पिसारे सुपारी पेड़ थे इनके पर एक्षली लगिवी पिदिख रही है कि मेरे पीछे हैं हुम्मिएघ करें अब यह जो रिजॉर्ट है हुम्मिएघ्ट और इस रिजॉर्ट के अंदर से इसकी रोपी पर फेल्ट का यहाँ पर चाड़ लगता है अब यह अंदर आगा देखते हैं यहां पे जादा भीड़ा का नहीं है लेमेटेड लोग है लेक कि ती तक लीक है कि अचिक अथjatक मजज ची कि बुट तुरिस्टी मिज़ार और काम है जugen के जी जिके लिएته आशी ऑल फो कोटات कि बर्देट मठ भाद přसा राश्न matter खरेत फिर कोट आश्न कायों बश्यों थेल आश्नाос्य Mission और रूम अचीप वहेखलं? yeah me my wife and this one yeah how much five six seven eight then two percent required two more what are the charges for 10 percent 118 now finally we are back in the boat in the speed boat तो जी यह थी लाइटलूम लेक यहां पर more or less boating ही होती है बाकी you can spend some good time here this is like you can keep approximately one hour for this place you know main road से कट लेना यहां रुकना बोटिंग करना एक घंटा maximum देड़ घंटा that's that is max what you can spend and then you can leave for Shilong if you are on the way to Shilong yeah so हम लोग अभी बैठते हैं पास साथ 10 मिनित पदना मिनिट and then we'll leave for Shilong हमने सोचा नहीं था लाइटलंग कैनियन में इतना टाइम लगेगा और एक्चली टाइम इसलिए नहीं लग रहा है कि बल्कि टाइम इसलिए लग रहा है कि शिलॉंग के आसपास के इस पूरे एरिया में भयंकर जाम है तो और जाम इतना है कि बस हम थोड़ा सा चलते हैं फिर क्रॉल करते हैं अब थोड़ी थोड़ी गाडी चलने लगे अधर्वाइस बीच में तो ऐसा था कि लगबाग 20 मिन अगर यहां जाम लगाए तो ऐसानी कि बहां से आने वालों को अबस्ट्रक्ट कर दे हैं वाहां जान लगए तो यहां के लोग रेगुलर्ली चल रहे हैं इधर उधर जंपिंग नहीं हो रही है ताकि ट्राफिक अबस्ट्रक्ट हो जाए मेगाले ने हमारा जबर्दस्ट बहुत तेज बर्साथ चलो होगी है बहार और बच्छी कुछी कसर गूगल ने निकाल दी जिसने हमें पता नहीं क्यों में रोड से और इधर अधर से अटा के गली कुछों में खुषा दिया और इट तुक अलोड अफ ताइम और फिर यह बर्सात होने लग गई तो विया कि गंटा और लग जाएगा तो और प्लस बर्सात होगी तो क्लियर स्काई नहीं होगा तो बिकॉस अफ लेस में से बिलेटी कुछ दिखे का नहीं तो फाइनली बहुत दें चलने के बाद हमें लाइतलूम का बोड दिखाई दिया कि यहां जाके लाइतलूम आएगा और हमें लग रहा है कि आप हम स्टांडर्ड रूट पर आ गए हैं गूगल ने हमें किसी तो कली में गुजा दिया था फिर वहां हमने एक शॉपकीपर स पूचा उन्होंने हमें बोला कि यहां आप गलात आगया बल्टा जाओ में रोड से जाओ यहां तो आफस जाओ फिर आम वापेस में रोड पे गए इस बीच में बहुत तेज बारिश होनी चालो हो गई दिन भी सॉट ओफ ड्रॉप्ट दू प्लान कि आज रहने देते नह अब फाइनली हम निकल गए है अभी लाइतलोम लगब 11 किलोमेटर बच्चा है 20 मिनिट का रास्ता है और जो अराइवल हमारा होना चाहिए था 2.30 का बारेश चेंज अफ प्लान बीच में वो इधर उधर पूचना पाचना इन सब के चलते हमारा वो जो प्लान हो शिफ्ट हो गया है तीन बच के 10 मिनिट का तो देखते हैं अभी उपर चलते है रस्ता थोड़ा सा अच्छा लगने लगा है दोनों तरफ टी प्लांटेशन देखने को मिल रहा है हमें रोड अच्छी बनी हुई है इधर की भी क्योंकि अब अब हम शिलॉंग से बाहर आ गए तो ट् हमें अबने खारा है बहर की आवा वैसे भी हमें अपने शहरों में तो मौका मिलता नहीं खुलने को के पुल्यूटिड हवा मिलेगी कि यह फाइनली हम पहुंच गए हैं लाइट लूम कैनियन और जो सुनाता वो सही है है यहां नीचे भी बादल उपर भी वादल और आपके साथ हुब बादल के बीच में है इस वतुंध अप मेरे पीछे देखरें और पूर बादल बादल है और 10 जैन से इस आहां पर 6 7 बहुत सारे थाis काफी लोग आरेखे हैं परी अच्छी बीडे हैं पूरी बसे की बसे आरेके हैं लुक देर वीव आप दीक ब्यून वोरा कैनियन और पारड़ाव पे मागी की दुकान तो होती है तो देर इस वन मागी शॉप कापल अफ चिप्स की दुकाने but this area is plastic free and clean as well तो लोगों ने यह काफी सफ़ा ही रिख रखी है in general, ये this Lightloom Canyon is called Lightloom Canyon because ये Lightloom Village की अंदर पड़ता और Lightloom Village हमें बहुत साफ मिला बिलकुल गंदी नहीं थी, बहुत साफ सुत्रा विलज था and that is the canyon अभी अभी, look at that, look at that नीचे से बादल ऊपर आ रहे हमारी तरफ वो, what a view तरु पीचे बेटा पीचे आप ता आगया हो बस इधरी, वाव इसके बाद स्टीप है कुछ भी नहीं, बिलकुल खडी डाल है I don't know if you can see and I can actually hear water falling I don't know where it is falling to be very honest, मुझे आगे जाने में डरी लग रहे but there's water falling somewhere in there it's a very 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 deep one very deep the view is good नीचे भी बादल, उपर भी बादल अजू भी बादल, बाजू भी बादल सब तरफ बादली बादल we're just going to sit down, relax and enjoy the view and this is the view, wow I'm so loving this view you are a real it's like you are a fake it's a church, heaven you are a real what is it, I don't know it's a real we are a real no it's a real it's a real you are a real this is the unity you are a real तो जो अलमोस्स संसेट हो गया हमने यहां पर नाना करते भी दो से तकरी बंद दो घंटे बिताली होंगे लगबग पॉने छे हो गये पॉने चे है साड़े पांच ही बजोंगे पांच पांच चालेश पांच चालेश का टाइम हो है और अब वक्ते वापेश शिलॉंग जानेगा